Hello friends, welcome to my channel Cb'S Online Learning. Chhattisgarh में भर्ती के लिए नई विज्ञापन जारी किए गए हैं और सेंट्रल जॉब के लिए भी विज्ञापन जारी किए गए हैं। भिलाई रायपुर की तरफ से जॉब निकाले गए हैं और cbse की तरफ से भी जॉब निकाले गए हैं। टोटल चार विभागों के लिए भर्ती विज्ञापन जारी किया गया है। इसमें अप्लाई करने की लास्ट डेट 28 अप्रैल 2024 तक से रखे गए हैं। सभी पदों को मिलाकर टोटल 127 पदों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। इसके संबंध में संपूर्ण जानकारी आज के इस वीडियो में आपको बताने वाली हूं, तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे चैनल पर नेक्स्ट जॉब अपडेट की वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहली वैकेंसी है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान भिलाई की तरफ से, iit की तरफ से यह विज्ञापन जारी किया गया है। इसमें प्रोजेक्ट असिस्टेंट के लिए जेआरएफ के लिए पोस्ट निकाले गए हैं। प्रोजेक्ट टाइटल यहाँ पर दे दिया गया है। एक पोस्ट यहाँ पर जेआरएफ के लिए जूनियर रिसर्च फेलो के लिए निकाले गए हैं। प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर इनके लिए रखे गए हैं doctor Suchetan Pal, assistant professor. ये इनका जो है एड्रेस यहाँ पर बता दिया गया है। जो इसके इस प्रोजेक्ट के प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर हैं उनका पूरा एड्रेस यहाँ पर दे दिया गया है। इसके लिए क्वालिफिकेशन एमएससी केमिस्ट्री या बायोकेमिस्ट्री या नैनो टेक्नोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी में होना चाहिए, या फिर आपका एम टेक या एम एम एस है बायोटेक्नोलॉजी या नैनो टेक्नोलॉजी या बायोमेडिकल engineering में, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। साठ प्रतिशत इसमें एग्रीगेट मांगा गया है। और जो यहाँ पर S T S C category के कैंडिडेट हैं उनके लिए यहाँ पर पचपन प्रतिशत मांगा गया है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन यहाँ पर NET GATE B E T qualify मांगा गया है। वर्क एक्सपीरियंस आपका इस प्रोजेक्ट में है तो अप्लाई कर सकते हैं। डिजायरेबल क्वालिफिकेशन यहाँ पर गुड कम्युनिकेशन स्किल आपकी होनी चाहिए, प्रॉब्लम सॉल्विंग कैपेबिलिटी आपकी है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट अट्ठाईस साल इसमें रखा गया है। सैलरी इकतीस हज़ार प्लस सोलह परसेंट एच आर ए दिया जाएगा। और ये जो है प्रोजेक्ट ड्यूरेशन यहाँ पर एक साल का रखा गया है। हाउ टू अप्लाई, आप इसके लिए अप्लाई किस प्रकार से कर सकते हैं देख लेते हैं। इसके लिए जो भी इच्छुक अभ्यर्थी हैं वे अपना जो है दिए गए फॉर्मेट में ही आपको इसके लिए अप्लाई करना होगा। दिए गए फॉर्मेट को प्रिंट निकाल लेना है और उसी फॉर्मेट में आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म को पूरी तरह से फिलअप कर लेना है और उसे आपको मेल कर देना है। पीडीएफ बनाकर उसको मेल कर देना है। ईमेल यहाँ पर जो है प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर का जो ईमेल आईडी है उसमें आपको मेल करना है। 28 अप्रैल 2024 तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि ऑनलाइन माध्यम से, ईमेल के माध्यम से आपको अप्लाई करना है। इसके लिए जो भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट होंगे उनको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। अप्लाई करने के लिए यहाँ पर प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर के जो आईडी यहाँ पर दे दी गई है, इस आईडी पर आपको अपना जो है रिज्यूमे सेंड करना होगा। दिए गए फॉर्मेट में आपको अप्लाई करना होगा। इसमें इंटरव्यू में जाने के लिए किसी भी प्रकार का टीए या डीए नहीं दिया जाएगा। स्वयं के खर्चे पर आपको इंटरव्यू के लिए उपस्थित होना होगा।
ये इसके लिए एप्लीकेशन फॉर्म का प्रारूप रखा गया है। यहाँ पे आपको अपना पूरा नाम लिख देना है, gender, date of birth, category जितनी भी जानकारी मांगी गई है, mailing address, email ID, phone number, qualification detail, qualifying examination, professional experience सभी यहाँ पर मांगा गया है। सभी जानकारी आपको फिलअप कर देना है। लास्ट में डिक्लेरेशन भी यहाँ पर दे दिया गया है। इसमें आपको अपना प्लेस और डेट लिख देना है और अपना सिग्नेचर कर देना है। तो इस प्रकार से इसके लिए एप्लीकेशन फॉर्म का प्रारूप रखा गया है। इसी प्रारूप को आपको प्रिंट निकालकर पूरी तरह से फिलअप करके इसके इसे स्कैन कर लेना है, पीडीएफ बना लेना है और दिए गए जो आईडी दी गई है उस आईडी में आपको मेल कर देना है। 28 अप्रैल इसके लिए लास्ट डेट रखी गई है। इस आईडी में आपको अपना रिज्यूमे आपको मेल करना है और ये पीडीएफ आप इसके Official Website से डाउनलोड कर सकते हैं। ये इसके Official Website की लिंक है जो कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, जहां से आप ये पीडीएफ की नोटिफिकेशन आप स्वयं चेक कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। इसी पीडीएफ के लास्ट में इसके लिए एप्लीकेशन फॉर्म का प्रारूप दिया गया है, जिसे प्रिंट निकाल कर फिलअप करके आप इसे इसके लिए जो है ऑनलाइन अप्लाई आप कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी है Indian Institute of Management रायपुर की तरफ से यहाँ पर नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए यह विज्ञापन जारी किया गया है। नेक्स्ट है finance and accounts officer on contract regular के लिए एक पोस्ट निकाला गया है, छप्पन हज़ार एक सौ इसका पेमेंट रखा गया है। और assistant finance and account officer on contract के लिए एक पोस्ट है, इसके लिए तिरपन हज़ार एक सौ का पेमेंट यहाँ पर रखा गया है। ग्रुप ए और बी के लिए यहाँ पर ये पोस्ट निकाले गए हैं। आगे देख लेते हैं फाइनेंस अकाउंट ऑफिसर के लिए यहाँ पर एस और ग्रेड के लिए ऑन कॉन्ट्रैक्ट रेगुलर के लिए एक पोस्ट यहाँ पर ओबीसी में निकाला गया है, जिसके लिए क्वालिफिकेशन यहाँ पर ग्रेजुएट होना चाहिए, साथ में सीए या सीएमए होना चाहिए, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगा गया है। बावन साल इसके लिए एज लिमिट रखी गई है। पेमेंट इसके लिए सड़सठ हज़ार सात सौ दिया जाएगा। तीन साल के लिए यहाँ पर इसका कॉन्ट्रैक्ट पीरियड रखा गया है। जॉब प्रोफाइल की जानकारी यहाँ पर दे दी गई है, जिसे आप देख लीजिएगा। आगे देख लेते हैं फाइनेंस एंड अकाउंट ऑफिसर के लिए एक पोस्ट यहाँ पर निकाला गया है ऑन कॉन्ट्रैक्ट रेगुलर के लिए। इसके लिए क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट के साथ में सीए या एम सीए या सीएमए है, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसकी भी क्वालिफिकेशन ऊपर बताए गए अनुसार ही रखे गए हैं। पेमेंट इसके लिए छप्पन हज़ार एक सौ है और एज लिमिट इसके लिए पचास साल रखा गया है। नेक्स्ट पोस्ट के लिए भी क्वालिफिकेशन सेम रखी गई है, लेकिन इसके लिए एज लिमिट यहाँ पर पैंतालीस साल रखा गया है और तिरपन हज़ार एक सौ इसके लिए पेमेंट रखा गया है।
एज में रिलैक्सेशन यहाँ पर दिया जाएगा जितने भी रिजर्व कैटेगरी है उनको, तो इसके लिए यहाँ पर एस सी एस टी को पाँच साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। नॉन क्रीमी लेयर यहाँ पर ओबीसी है उनको तीन साल का और पीडब्ल्यूडी को यहाँ पर दस, पंद्रह और तेरह साल का यहाँ पर एज में रिलैक्सेशन दिया जाएगा, जिसके संबंध में आगे जानकारी दी गई है जिसे आप रीड कर सकते हैं। आगे देख लेते हैं, यहाँ पर कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन दे दिए गए हैं। इसके लिए जो है आप अप्लाई करना चाहते हैं तो ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। तेईस अप्रैल 2024 तक से आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें अप्लाई करने के लिए आपको कंप्यूटर का ज्ञान होना अनिवार्य है। M S Word, Excel, PowerPoint, presentation, internet आदि का आपको ज्ञान होना चाहिए। हिंदी और अंग्रेजी भाषा में अच्छी पकड़ है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जो भी ऐसे अभ्यर्थी जो इसमें अप्लाई करना चाहते हैं जो पहले से ही कोई government एम्प्लॉय है या फिर सेमी government या पब्लिक सेंटर में है या फिर ऑटोनोमस बॉडीज़ में आपका जो है यहाँ पर पहले से ही आप एम्प्लॉय है, तो आपको इसमें आवेदन करने के लिए नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट यानी कि अनापत्ति प्रमाण पत्र अपने डिपार्टमेंट से आपको एप्लीकेशन के साथ में संलग्न करना अनिवार्य है। इसमें ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है। अगर ऑनलाइन अप्लाई करने पर आपको किसी भी प्रकार की समस्या होती है तो यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर दे दिया गया है और ईमेल आईडी भी दे दिया गया है, इसमें आप संपर्क कर सकते हैं। तो इस प्रकार से यह पूरा विज्ञापन जारी किया गया है। अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई करने से पहले पूरा पीडीएफ अच्छे से रीड कर लीजिएगा, उसके बाद ही अप्लाई कीजिएगा। ये इसकी Official Website की लिंक है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर जाएंगे तो आपको ये लिंक मिल जाएगी, वहाँ पर से क्लिक करके इस लिंक पर क्लिक करके आप डायरेक्टली इसके Official Website पर चले जाएंगे। वहाँ से आप ये नोटिफिकेशन स्वयं चेक करके डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए भी लिंक इसके Official Website पर मिल जाएगा, जहां से आप इसके लिए तेईस अप्रैल 2024 तक से ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको समय-समय पर इसके Official Website का अवलोकन करते रहना होगा। नेक्स्ट वैकेंसी है राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान रायपुर, NIT रायपुर की तरफ से यह विज्ञापन जारी किया गया है। इसमें गैर शैक्षणिक पदों पर भर्ती के लिए भारतीय नागरिकों से निर्धारित प्रारूप में आवेदन यहाँ पर मंगाए गए हैं। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन भरना होगा और उसकी हार्ड कॉपी भी आपको जमा करना होगा। तकनीकी सहायक के लिए यहाँ पर पोस्ट निकाला गया है, जिसमें वस्तुकला के लिए एक पोस्ट है और जैव चिकित्सा प्रौद्योगिकी के लिए एक पोस्ट निकाला गया है। वस्तुकला के लिए यहाँ पर लेवल सिक्स का पेमेंट दिया जाएगा और जैव चिकित्सा प्रौद्योगिकी के लिए भी यहाँ पर लेवल सिक्स का पेमेंट दिया जाएगा।
इसकी अधिक जानकारी के लिए आप इसके Official Website पर विजिट कर सकते हैं। इसके Official Website की लिंक है जो कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट 22 अप्रैल 2024 तक रखे गए हैं। 22 अप्रैल 2024 तक आपको इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई करना है। ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद संस्था में आवेदन पत्र और संबंधित दस्तावेज जमा करने की अंतिम तिथि 30 अप्रैल 2024 रखी गई है। भर्ती संबंधी जानकारी हेतु संस्था के वेबसाइट का अवलोकन आपको नियमित रूप से करते रहना होगा। आगे देख लेते हैं इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रखे गए हैं। टेक्निकल असिस्टेंट के लिए यहाँ ये पोस्ट है जो Sidhi bharti यहाँ पर ली जा रही है। एज लिमिट यहाँ पर 30 साल रखा गया है। क्वालिफिकेशन यहाँ पर मांगा गया है फर्स्ट क्लास और इक्विवेलेंट ग्रेड यहाँ पर होना चाहिए बीई या बीटेक इन सिविल engineering में, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। या फिर डिप्लोमा है सिविल engineering में 60% मार्क्स के साथ में, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। टेक्निकल असिस्टेंट आर्किटेक्चर के लिए यह क्वालिफिकेशन हो गया। आगे देख लेते हैं टेक्निकल असिस्टेंट बायोमेडिकल के लिए क्वालिफिकेशन यहाँ पर बीई या बीटेक होना चाहिए बायोमेडिकल engineering या इलेक्ट्रॉनिक्स या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में या इंस्ट्रूमेंटेशन में या मैकेनिकल या बायो इलेक्ट्रॉनिक्स में, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। या फिर बैचलर डिग्री है यहाँ पर साइंस में, यहाँ पर बायोमेडिकल में बैचलर डिग्री है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। मास्टर डिग्री है बायोमेडिकल में या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स में, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए जो भी इच्छुक अभ्यर्थी आवेदन करना चाहते हैं उनको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। यहाँ पर वेबसाइट दे दिया गया है, यहाँ पर आप जाकर इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। दिए गए फॉर्मेट में ही आपको अप्लाई करना है। ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद में आपको अपना आवेदन का हार्ड कॉपी और उसके साथ में सभी डॉक्यूमेंट की सेल्फ अटेस्टेड कॉपी आपको ऑफलाइन भेजना भी होगा। कार्यालय में आपको अपना जो है ऑफलाइन यहाँ पर हार्ड कॉपी भी आपको जमा करना है, जिसमें एनवेलप के ऊपर आपको लिखना होगा application for the post of technical assistant architecture के लिए या फिर बायोमेडिकल के, जिसके लिए भी आप अप्लाई कर रहे हैं वो आपको एनवेलप के ऊपर स्पष्ट रूप से लिखना होगा। सभी डॉक्यूमेंट आपके सेल्फ अटेस्टेड होने चाहिए, सिग्नेचर होना चाहिए। पोस्ट के माध्यम से आपको अपना जो है हार्ड कॉपी सेंड करना है। यहाँ पर दे दिया गया है the registrar NIT रायपुर GE road रायपुर 492010 chhattisgarh. इस एड्रेस पर आपको अपना आवेदन जो है ऑनलाइन आवेदन करने के बाद में उसका हार्ड कॉपी आपको इस एड्रेस पर भेजना होगा। ऑनलाइन आवेदन करने की लास्ट डेट 22 अप्रैल 2024 शाम 5 बजे तक से रखे गए हैं और हार्ड कॉपी भेजने की लास्ट डेट 30 अप्रैल 2024 तक से रखे गए हैं।
इसके लिए एप्लीकेशन फ़ीस देख लेते हैं। U R O B C non creamy layer के लिए एक हज़ार यहाँ पर फीस रखा गया है। S T S C P W D E W S के लिए पाँच सौ रुपये का फ़ीस यहाँ पर रखा गया है। इसके लिए सिलेक्शन प्रोसीजर भी यहाँ पर दे दिया गया है कि इस प्रकार से इसका एग्ज़ाम एग्जामिनेशन पैटर्न रखा जाएगा, उसकी जानकारी यहाँ पर दे दी गई है। टेक्निकल असिस्टेंट, आर्किटेक्चर और बायोमेडिकल दोनों के लिए यहाँ पर बता दिया गया है। एमसीक्यू टाइप टेस्ट यहाँ पर होगा, सौ क्वेश्चन यहाँ पर दिया जाएगा। एमसीक्यू टाइप में सौ नंबर के रहेंगे, यानी कि एक प्रश्न एक नंबर का रहेगा। इसी प्रकार सभी जानकारी यहाँ पर दे दिया गया है। माइनस मार्किंग भी यहाँ पर रखा गया है। मेरिट लिस्ट किस प्रकार से बनाया जाएगा उसकी भी जानकारी दे दी गई है, जिसे आप पढ़ लीजिएगा। सिलेबस भी यहाँ पर जिसके लिए टेस्ट लिया जाएगा उसके लिए सिलेबस भी इसी पीडीएफ के लास्ट में दे दिया गया है। तो इस पीडीएफ में आपको कंप्लीट जानकारी दे दी गई है। तो अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो सबसे पहले इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर आपको इसके लिए Official Website की लिंक मिल जाएगी। उस लिंक पर क्लिक करते ही आप डायरेक्टली इसके Official Website पर पहुँच जाएंगे, जहाँ से आप ये नोटिफिकेशन स्वयं चेक करके डाउनलोड कर सकते हैं। पूरी तरह से पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही इसके लिए अप्लाई कीजिएगा। इसके लिए सबसे पहले आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, उसके बाद में उसकी जो हार्ड कॉपी आपको ऑफलाइन आपको भेजना होगा। दोनों की डेट आपको बता दी गई है। नेक्स्ट वैकेंसी है Indian Institute of Management रायपुर की तरफ से नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए विज्ञापन निकाला गया है, जिसमें एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर ऑन कॉन्ट्रैक्ट के लिए एक पोस्ट निकाला गया है। छप्पन हज़ार एक सौ की सैलरी दी जाएगी। Junior administrative officer on contract के लिए भी एक पोस्ट है, पैंतीस हज़ार चार सौ की पेमेंट यहाँ पर रखी गई है। जूनियर असिस्टेंट के लिए भी एक पोस्ट है, उन्नीस हज़ार नौ सौ की इसकी सैलरी रखी गई है। ग्रुप ए बी सी के लिए यहाँ पर ये पोस्ट निकाले गए हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर यहाँ पर ऑन कॉन्ट्रैक्ट के लिए एक पोस्ट है, इसके लिए पीजी डिग्री मांगी गई है सिक्सटी परसेंट के साथ में और एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। एज लिमिट पचास साल रखा गया है और छप्पन हज़ार एक सौ इसकी सैलरी रखी गई है। कॉन्ट्रैक्ट पीरियड यहाँ पर दे दिया गया है, तीन साल का यहाँ पर पीरियड रखा गया है। और जॉब प्रोफाइल की आप पढ़ लीजिएगा। जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए एक पोस्ट है, इसके लिए पैंतीस हज़ार चार सौ की सैलरी रखी गई है। इसके लिए क्वालिफिकेशन यहाँ पर ग्रेजुएट होना चाहिए सिक्सटी परसेंट के साथ में, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जिनका यहाँ पर ग्रेजुएट में सिक्सटी परसेंट से कम है, उनका यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएट है सिक्सटी परसेंट के साथ में, तो भी अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट इसके लिए चालीस साल रखी गई है। नेक्स्ट है जूनियर असिस्टेंट के लिए यहाँ पर चालीस साल एज लिमिट है, उन्नीस हज़ार नौ सौ इसकी सैलरी दी जाएगी। टेन प्लस टू परीक्षा आप पास है पचपन प्रतिशत के साथ में, तो अप्लाई कर सकते हैं। इसमें भी एक्सपीरियंस मांगा गया है। एज में यहाँ पर रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा, जितने भी रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनको यहाँ पर एज में रिलैक्सेशन दिया जाएगा। पीडब्ल्यूडी के लिए यहाँ पर दस, पंद्रह और तेरह साल का एज में रिलैक्सेशन यहाँ पर दिया जाएगा। इसके संबंध में अन्य जानकारी दे दिया गया है जिसे आप पढ़ लीजिएगा। इसके लिए आगे देख लेते हैं, जनरल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दे दिया गया है। सोलह अप्रैल तक आपको इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई करना होगा।
इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए, M S Word, Excel, PowerPoint presentation, internet का ज्ञान होना चाहिए, हिंदी और इंग्लिश भाषा का ज्ञान आपको होना चाहिए। इसमें ऑनलाइन अप्लाई करते समय अगर किसी प्रकार की समस्या होती है तो यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी यहाँ पर दे दिया गया है, इसमें आप संपर्क कर सकते हैं। इस प्रकार से यह विज्ञापन यहाँ पर निकाला गया है। इसके लिए एलिजिबल है, अप्लाई करना चाहते हैं तो सबसे पहले इसके Official Website से पीडीएफ चेक करके डाउनलोड कर लीजिए, पूरी तरह से पढ़ लीजिए, फिर आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई आपको 16 अप्रैल 2024 तक से करना होगा। नेक्स्ट वैकेंसी है केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड cbse की तरफ से यह वैकेंसी जारी किया गया है। इसमें cbse के लिए यहाँ पर भारतीय नागरिकों से Sidhi bharti के लिए आवेदन मंगाए गए हैं। ये इसके Official Website की लिंक है, जहाँ से आप ये नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं, डाउनलोड करके इसे पढ़ सकते हैं। इसके लिए जो भी अप्लाई करना चाहते हैं उनको ऑनलाइन अप्लाई यहाँ पर करना होगा। इसकी Official Website पर जाकर आपको इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। पोस्ट देख लेते हैं, असिस्टेंट सेक्रेटरी एडमिनिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पर 18 पोस्ट रखा गया है, लेवल 10 का पेमेंट दिया जाएगा। नेक्स्ट है असिस्टेंट सेक्रेटरी एकेडमिक्स के लिए लेवल 10 का पेमेंट दिया जाएगा, 16 पोस्ट रखा गया है। नेक्स्ट है असिस्टेंट सेक्रेटरी स्किल एजुकेशन के लिए भी लेवल 10 का पेमेंट दिया जाएगा, 8 पोस्ट रखा गया है। और नेक्स्ट है असिस्टेंट सेक्रेटरी ट्रेनिंग के लिए भी यहाँ पर लेवल 10 का पेमेंट दिया जाएगा, 22 पोस्ट इसके लिए रखा गया है। नेक्स्ट है अकाउंट ऑफिसर के लिए भी लेवल 10 का पेमेंट दिया जाएगा, इसके लिए 3 पोस्ट रखा गया है। ये सभी ग्रुप ए के पोस्ट हो गए। आगे देख लेते हैं ग्रुप बी के पोस्ट निकाले गए हैं, जिसमें जूनियर इंजीनियर के लिए लेवल 6 का पेमेंट दिया जाएगा, 17 पोस्ट यहाँ पर निकाला गया है। नेक्स्ट है जूनियर ट्रांसलेशन, ट्रांसलेशन ऑफिसर के लिए यहाँ पर लेवल 6 का पेमेंट दिया जाएगा, इसके लिए भी 7 पोस्ट यहाँ पर निकाला गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं ग्रुप सी के पोस्ट है, जिसमें अकाउंटेंट के लिए लेवल 4 का पेमेंट दिया जाएगा, 7 पोस्ट निकाला गया है। और जूनियर अकाउंटेंट के लिए लेवल 2 का पेमेंट दिया जाएगा, जिसमें 20 पोस्ट यहाँ पर निकाला गया है। टोटल यहाँ पर 118 पोस्ट cbse की तरफ से जारी किए गए हैं। इसमें ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। ऑनलाइन अप्लाई करने की लास्ट डेट 11 अप्रैल 2024 तक से रखे गए हैं। इसके लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, एज रिलैक्सेशन और examination fees, pay scale, examination city और जितने भी आवश्यक यहाँ पर जानकारी है जो आप इसके लिए प्राप्त करना चाहते हैं तो आप जो है इसके Official Website पर विजिट कर सकते हैं और आप प्राप्त कर सकते हैं। इसके Official Website की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, जहां से कंप्लीट जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। इस प्रकार आज के इस वीडियो में भिलाई, रायपुर और cbse की तरफ से टोटल 127 पदों के लिए आज की इस वीडियो में आपको जानकारी दे दी गई है। अगर आप इनमें से किसी भी पोस्ट के लिए एलिजिबल है, अप्लाई करना चाहते हैं तो सबसे पहले इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर आपको ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक मिल जाएगी। उस लिंक पर क्लिक करके आप डायरेक्टली Official Website पर पहुँच जाएंगे, जहाँ से आप नोटिफिकेशन स्वयं चेक कर सकते हैं, उसे डाउनलोड कर सकते हैं, पूरी तरह से पढ़ सकते हैं और उसके बाद अप्लाई कर सकते हैं। सभी की लास्ट डेट आपको बता दी गई है। chhattisgarh में अन्य जिले की तरफ से भी अलग-अलग विभागों की तरफ से भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किए गए हैं, जिसके वीडियोस अगर आपने नहीं देखे हैं तो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Recent Uploaded Videos की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहां पर से भी आप मेरे पिछले वीडियोस वॉच कर सकते हैं। अगर आप उनके लिए भी एलिजिबल होंगे तो अप्लाई कर सकते हैं। और Telegram चैनल पर भी बहुत सारे जॉब के अपडेट्स दी गए हैं, अगर आपने वे अपडेट्स नहीं देखे हैं तो आप Telegram चैनल से भी जॉब की अपडेट्स प्राप्त कर सकते हैं। Telegram चैनल की लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही फ्रेंड्स। अगर वीडियो हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे चैनल पर नेक्स्ट जॉब अपडेट की वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। आज का मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।